नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं। Hemant सरकार में मंत्री बनी baby debi, पति के अधूरे सपनों को पूरा करने का दिलाया भरोसा। दिवंगत जगरनाथ महतो की पत्नी baby debi ने सोमवार को राजभवन में शपथ ली है। राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने पद एवं गोपनीयता की शपथ दिलाई। इसके साथ ही baby debi Hemant सरकार में ग्यारहवें मंत्री बन गई। शपथ ग्रहण समारोह में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन समेत कई मंत्री और गणमान्य लोग उपस्थित थे। शपथ ग्रहण समारोह के बाद राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने baby debi को पुष्प गुच्छा देते हुए बधाई दी। साथ ही Jharkhand के विकास में महती भूमिका की कामना की है। इस पर मंत्री बनी baby debi ने राज्य के विकास में हमेशा सहयोग देने की बात कही। वहीं शपथ ग्रहण के बाद मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने Jharkhand की नई मंत्री बनी baby debi को पुष्प गुच्छा देकर बधाई एवं शुभकामनाएं दी है। इस मौके पर सीएम ने आशा व्यक्त किया है कि दिवंगत जगन्नाथ दा की तरह ही baby debi राज्य के विकास में अहम भूमिका निभाएगी। कांवरियों की सुविधा के लिए चलेगी 18 जोड़ी स्पेशल ट्रेन। श्रावणी मेला को देखते हुए 4 जुलाई से 31 अगस्त 2023 तक तीर्थयात्रियों की अतिरिक्त भीड़ को कम करने के लिए पूर्व रेलवे ने आसनसोल और पटना के बीच कुल 18 जोड़ी श्रावणी मेला विशेष ट्रेन की व्यवस्था की है। वहीं जसीडीह और बैद्यनाथ धाम के बीच हर दिन तीन जोड़ी मेमू स्पेशल ट्रेन चलेगी और कई मेल एक्सप्रेस ट्रेनों का जसीडीह में अतिरिक्त ठहराव होगा। इसके अलावा आठ मेला एक्सप्रेस ट्रेनें सुल्तानगंज में बाबा अजगैबीनाथ मंदिर से देवघर में बैद्यनाथ धाम मंदिर तक अपनी पवित्र यात्रा करने के लिए सुल्तानगंज में भक्तों के आगमन की सुविधा के लिए सुल्तानगंज में अतिरिक्त ठहराव को स्वीकृति दिया गया। इस बात की जानकारी आसनसोल रेल मंडल की ओर से दी गई है। ट्रेन संख्या जीरो तीन पाँच एक एक श्रावणी मेला स्पेशल तीन जुलाई से तीस अगस्त दो हज़ार तेईस तक कुल अठारह फेरे के बीच प्रत्येक बुधवार और सोमवार को सोलह बजकर पचास मिनट पर आसनसोल से रवाना होगी तथा उसी दिन तेईस बजकर पचपन मिनट तक पटना पहुंचेगी। बकरी चोरी के आरोप में मारपीट, पुलिस ने बचाई जान। राजधानी के नामकुम थाना क्षेत्र में बकरी चोरी का आतंक देखने को मिल रहा है, जिसे लेकर ग्रामीणों में आक्रोश है। इसी बीच सोमवार को दो बकरी चोर ग्रामीणों के हत्थे चढ़ गए, जिसके बाद आक्रोशित भीड़ ने युवक को पीटा और दोनों युवक के हाथ पैर बांध दिए। हालांकि समय रहते मौके पर पहुंची पुलिस ने किसी तरह दोनों आरोपियों को ग्रामीणों के कहर से बचा लिया। Ranchi में बकरी की चोरी को लेकर गांव वालों का गुस्सा दो युवक पर फूट पड़ा है। मौके पर पकड़े गए बकरी चोर की पिटाई की गई है।
Cm Hemant ने जरमुंडी ग्रिड सब स्टेशन का किया उद्घाटन। Cm Hemant सोरेन ने कहा है कि Jharkhand के एक एक उपभोक्ता परिवार तक निर्बाध एवं गुणात्मक बिजली आपूर्ति सुनिश्चित कराने की दिशा में सरकार कृत संकल्प है। इसी कड़ी में सोमवार को 132 बाई तैंतीस केवी ग्रिड सब स्टेशन जरमुंडी एवं संबंधित द्विपथ लीलो संचरण लाइन का ऊर्जान्वयन किया गया। इस ग्रिड सब स्टेशन के उद्घाटन होने से dumka एवं देवघर जिले के विभिन्न क्षेत्र जैसे बासुकीनाथ तीर्थ स्थल, तालझारी, घोरमारा, जरमुंडी, सोनारा ठाड़ी आदि में बिजली की समस्या से लोगों को निजात मिल सकेगा। देवघर मुख्य पथ पर स्कॉर्पियो से कुचलकर बाइक सवार दो युवकों की मौत। देवघर dumka मुख्य पथ पर मोहनपुर थाना क्षेत्र के चौपा मोड़ और बाराकोला गांव के बीच सोमवार को स्कॉर्पियो से कुचलकर बाइक सवार दो युवक मोरने गांव निवासी इदरीस अंसारी और आलिम अंसारी की मौत घटनास्थल पर हो गई। घटना ऐसी थी कि स्कॉर्पियो ने पहले एक स्कूटी सवार को धक्का मारा, हालांकि उसे मामूली चोट लगी। फिर स्कॉर्पियो ने इन लोगों की बाइक में टक्कर मारा और बाइक सहित दोनों को घसीटते हुए स्कॉर्पियो गाड़ी करीब 100 फीट आगे तक ले गई। इस क्रम में एक युवक निकलकर बाहर फेंका गया, वहीं चालक बाइक व स्कॉर्पियो के बीच में फंसा रहा। श्रावणी मेला में कांवरियों के ठहरने के लिए मुफ्त में घर जैसी व्यवस्था। श्रावणी मेला 2023 का काउंटडाउन शुरू हो गया है। सुल्तानगंज में मंगलवार को सावन मेला 2023 का उद्घाटन होना है। कांवरियों का जत्था रविवार से ही अजगैबी नगरी में प्रवेश करने लगी है। सोमवार को गुरु पूर्णिमा के दिन कई श्रद्धालुओं ने जल भरा और बाबा नगरी देवघर की ओर कूच किए। सावन मेला इस बार दो महीने तक चलेगा। कांवरियों को ठहरने के लिए बिहार की सीमा के अंदर कहां क्या सरकारी इंतजाम है, इसके बारे में जानकारी मिलेगी। बता दें, बिहार सरकार ने कांवरियों के लिए दवा, एम्बुलेंस, पेयजल, रोशनी, सुरक्षा व ठहरने की मुकम्मल व्यवस्था की है। सुल्तानगंज रेलवे स्टेशन से लेकर दुम्मा गेट Jharkhand बॉर्डर तक कांवरियों के लिए तमाम व्यवस्था सरकार की ओर से की गई है। अपनी मां के मंत्री बनने पर बच्चे खुश दिखे। अपने पति जगरनाथ महतो के सपनों को साकार करने के लिए baby debi शिक्षा और उत्पाद विभाग की चाहत रखती है। baby debi के बेटे बेटियों ने शपथ ग्रहण के बाद यह बात मीडिया से कही है। गृहिणी से राजनीति की सफर पर निकली baby debi Hemant सरकार में कैबिनेट मंत्री बनी है। बता दें, राजभवन में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की मौजूदगी में शपथ ग्रहण समारोह आयोजित हुआ, जिसमें पद और गोपनीयता की शपथ राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने दिलाया। शपथ ग्रहण के दौरान हालांकि baby debi ठीक से बोल नहीं पाई, जिसके कारण कई तरह के सवाल भी उठने लगे हैं। इन सब के बीच राजभवन पहुंचने से पहले baby debi गुरुजी शिबू सोरेन से मिलकर उनका आशीर्वाद लिया। उसके बाद शपथ ग्रहण करने करीब बारह बजकर दस मिनट पर राजभवन पहुंची।
baby debi ठीक से नहीं पढ़ पाई शपथ पत्र, बीजेपी ने की संज्ञान लेने की मांग। हेमंत सोरेन मंत्रिमंडल में शामिल हुई दिवंगत जगरनाथ महतो की पत्नी baby debi का राजभवन में शपथ पत्र नहीं पढ़ पाने को बीजेपी ने मुद्दा बना लिया है। वहीं कांग्रेस ने यह कहते हुए baby debi का बचाव किया है कि शपथ ठीक से पढ़ पाने से ज़्यादा जरूरी है नियत और नीति का ठीक हो। भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश महामंत्री प्रदीप वर्मा ने कहा है कि शपथ ग्रहण की संवैधानिक प्रक्रिया में शपथ पत्र को पढ़ना अनिवार्य है। ऐसे में आज जो शपथ दिलाई गई वह यह दर्शाता है कि शपथ की प्रक्रिया पूरी नहीं हुई है। प्रदीप वर्मा ने कहा है कि सरकार और राजभवन इस मामले को लेकर कानूनी विशेषज्ञों की सलाह लेकर उचित फैसला करे। मैट्रिक इंटर में खराब परफॉर्मेंस करने वाले स्कूलों के प्रिंसिपल पर कार्रवाई। इस साल मैट्रिक और इंटर की परीक्षा में खराब प्रदर्शन करने वाले सरकारी स्कूलों पर शिक्षा विभाग ने नकेल कसना शुरू कर दिया है, जिसके तहत ऐसे स्कूलों के प्राचार्य पर कार्रवाई करने की तैयारी की जा रही है। शिक्षा विभाग ने राज्य भर में ऐसे 200 सरकारी स्कूल चिन्हित किए हैं, जिनके जैक बोर्ड के द्वारा आयोजित इस साल की परीक्षा में खराब परफॉर्मेंस है। इन स्कूलों के प्राचार्य से शिक्षा विभाग पूछताछ करेगी। जानकारी के मुताबिक चिन्हित किए गए शिक्षकों से विभाग के अधिकारियों द्वारा न केवल पूछताछ की जाएगी, बल्कि कारणों को ढूंढकर इसका समाधान के रास्ते भी निकाले जाएंगे। बता दें, स्कूल के प्राचार्य से रिजल्ट पर वन टू वन बात की जाएगी और उनसे पूछा जाएगा कि स्कूल का परिणाम खराब क्यों आया है। Jharkhand में पाँच दिनों तक बारिश। Jharkhand में इस बार अभी तक सामान्य से 40 प्रतिशत कम बारिश हुई है। एक जून से लेकर तीन जुलाई तक राज्य में सामान्यतः 216 मिलीमीटर वर्षा होती है, लेकिन इस बार सिर्फ 130.5 मिलीमीटर वर्षपात की रिकॉर्ड किया गया। मौसम केंद्र के अनुसार राज्य के पाँच जिलों देवघर, dumka, गोड्डा, पलामू और सिमडेगा में सामान्य वर्षा हुई है, जबकि एक जिला साहेबगंज में अच्छी बारिश हुई। बाकी के उन्नीस जिलों में सामान्य से कम वर्षा रिकॉर्ड किया गया। रांची मौसम केंद्र के वरीय मौसम पूर्वानुमान वैज्ञानिक प्रीति गुणवानी ने बताया है कि पिछले 24 घंटे में राज्य में कई जगहों पर हल्की से मध्य दर्जे की बारिश रिकॉर्ड हुई है। वहीं लिट्टीपाड़ा में भारी वर्षा एक सौ छियासठ मिलीमीटर हुई है। धन्यवाद।